हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड जैसा कि आपको पता है, VR Academy time to time आपके लिए काफ़ी अच्छे ऑनलाइन कोर्सेज जो कि एकदम कम एंड किफ़ायती, अ, जो आपका फीस स्ट्रक्चर है उसमें आपको प्रेजेंट करते हैं। तो आज भी हम आपके लिए एक स्पेशल कोर्स जो कि आज तक आपने कभी भी, अ, किसी भी चैनल के ऊपर नहीं देखा होगा, तो VR Academy आपके लिए लेकर आया फाउंडेशन कोर्सेज। फाउंडेशन जैसा कि आपको पता है, फाउंडेशन, अ, जैसे कि आप एग्जांपल लेके समझिए, जैसे आप घर की नींव रखते हैं, ओके। लेकिन चलिए फर्स्टली आपको I think जो मेन स्क्रीन है वो यहाँ पे विजिबल हो रही होगी, एक बार हम कंफर्म कर लेते हैं, ओके ठीक है। एक एग्जांपल समझिए, फाउंडेशन कोर्स को बनाने का क्या मोटिव है, इसके पीछे का क्या रीज़न है। जिस तरह से आपने देखा होगा कि जब भी हम एक घर बनाते हैं, ठीक है, पहले के टाइम में घर इस तरह से बनते थे आपके पास। जब भी आप घर बनाते हो तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, उसकी फाउंडेशन बनाते हैं। जितनी भी फाउंडेशन उस घर की बनती है उसी फाउंडेशन के अकॉर्डिंग आपका जो घर होगा उसकी हाइट बनती है। यानी अगर आपका फाउंडेशन जो है वो ऐसा इस तरीके से बनाया गया है कि आपका घर 10 मंजिल का बन सकता है, तो it means आप ज़्यादा से ज़्यादा 9 मंजिल के आसपास उसे रख सकते हैं, 10 के ऊपर जाएंगे तो वो गिर जाएगा, ओके। लेकिन यहाँ पे भी जब भी आप घर बनाते होंगे तो जो भी आपका कॉन्ट्रैक्टर है या जो भी आपका घर बनाता है वो पहले ही पूछ लेता है कि आपको कितनी मंजिल के अकॉर्डिंग जो है इसकी फाउंडेशन रखनी है। It means कि फाउंडेशन एक बार ही बनती है। उसी तरह से आप किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं या आप आगे जाके आपको किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में फाइट करनी है तो मेन होता है आपके फाउंडेशन। फाउंडेशंस मीन्स आपने स्टार्टिंग से किस तरह से जो है वो तैयारी की हुई है, क्या आप जो हैं आपके जो सब्जेक्ट्स हैं उसमें आपकी मास्टरी किस तरह से है। तो ये कोर्स आपको आपके सब्जेक्ट में डीप मास्टरी देगा जो कि आपको स्कूलिंग लेवल के ऊपर नहीं मिली होगी, क्योंकि स्कूलिंग लेवल के ऊपर सिर्फ पेपर को फोकस करके जो है कोर्सेज या पेपर जो टीचर होता है वो एक पेपर के पैटर्न के अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ाता है, ना ही उसमें कोई एक्स्ट्रा नॉलेज होती है। इसलिए हम फर्स्ट टाइम, अ, आपके लिए जो एक फाउंडेशन कोर्स जो वो रिलीज़ करने जा रहे हैं कम एवं किफ़ायती दाम में और एकदम वैल्यूएबल। तो ये जो फाउंडेशन कोर्सेज हैं इसमें जो आपके फाउंडेशन सब्जेक्ट हैं उसको कवर किया जाएगा, जो कि मैक्सिमम एग्जाम्स में आपके पास आता है, जिसमें आपके पास फर्स्ट पार्ट होगा मैथमेटिक्स का, सेकंड पार्ट होगा मैथ्स जो कि एडवांस वर्जन है। फॉर एग्जांपल जैसे कोई स्टूडेंट अगर टेट की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए बेसिक मैथमेटिक्स कवर होता है। आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देंगे तो वहाँ पे आपके पास सिक्स टू टेंथ यानी बेसिक मैथमेटिक्स कवर होगा। लेकिन अगर आप जैसे टीजीटी हो गया, नीट हो गया, अगर नेक्स्ट एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो आपके लिए जो पेपर का पैटर्न है मैथ्स का वो एडवांस हो जाता है, यानी प्लस वन प्लस टू से रिगार्डिंग जो आपके पास, फॉर एग्जांपल जैसे अगर आप टीजीटी की तैयारी कर रहे हो, टीजीटी नॉन मेडिकल हो गया, आप अगर पीजीटी की भी तैयारी कर रहे हो जिसमें मैथमेटिक्स आता है, तो आपके लिए फाउंडेशन ज़रूरी है जो कि आपकी प्लस वन प्लस टू में बनती है। बेसिक आपके पास सिक्स टू टेंथ के अंदर कवर हो जाता है। ओके, अगर बात करें इसके बाद third one that is physics, fourth one जो है हमारे पास वो केमिस्ट्री। अब जो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री है वो बेसिक टू एडवांस एक ही कोर्स में आपको करवाई जाएगी, क्योंकि इसके लिए अलग-अलग बनाना कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि एक को ही हम डीपली आपके पास यहाँ पे प्रोवाइड करवाएंगे। ओके, तो ये कंबाइन होगा आपके पास सिक्स टू ट्वेल्व तक जितना भी इसके अंदर बेसिक टू एडवांस, ठीक है, क्या होगा आपके पास बेसिक टू एडवांस जो है आपके पास फिजिक्स एंड केमिस्ट्री यहाँ पे चलेगी। इसके बाद हिमाचल जी के, इनका टाइम पीरियड अभी मैं आपको बताऊंगा कितने टाइम तक ये चलेंगे, ठीक है। हिमाचल जी के इसमें भी आपके पास जियोग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, ठीक है, ये सभी जो है इसमें आपके पास कवर होंगे, ठीक है। जियोग्राफी हो गई, इकोनॉमी हो गई, पॉलिटी हो गई, हिस्ट्री, ये भी एकदम आपके पास। और ये ऐसा नहीं है एक दो मंथ का कोर्स है, अभी आप टाइम पीरियड देखोगे आपको पता लग जाएगा, ये अप्रॉक्सीमेटली सिक्स टू सेवन मंथ के कोर्सेज हैं, ठीक है। सेम Indian GK में भी यही पोर्शन आपको कवर करवाया जाएगा। English की बात करें तो आपको पता है English जो है आजकल काफ़ी कंपलसरी हो गई है, एग्जाम्स में आ रही है, स्पेशली ग्रामेटिकल जो पोर्शन होता है वो आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। तो इसीलिए ये एक पेपर के पैटर्न के अकॉर्डिंग भी आपका फाउंडेशन कोर्स है, जो भी आपका वीक पोर्शन है आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये सभी अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, ठीक है, ये कोई कोर्स नहीं है। मैथ्स का अलग चलेगा, फिजिक्स के अलग चलेंगे। अगर आपका जो वीक सब्जेक्ट है, वीक पॉइंट है, आप उसको टारगेट करना चाहते हैं, जैसे मान लो आपका English में वीक है तो आप English को टारगेट कर सकते हैं। अगर Indian GK में वीक है तो आप Indian GK को टारगेट कर सकते हैं। आप जिस भी फील्ड में आपका हाथ तंग है आप उस फील्ड को जो यहाँ से कवर कर सकते हैं। ओके, चलिए अब देखते हैं कि किस तरह से होगा। तो ये कोर्स जो है आपके पास नेक्स्ट मंथ से शुरू हो जाएगा। इसमें अगर कोई स्टूडेंट नहीं भी होगा फिर भी ये स्टार्ट होगा, क्योंकि ये कंपलसरी है, ठीक है। ये कंपलसरी है, किसी आप बाद में ज्वाइन कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, आपको रिकॉर्डिंग में मिल जाएगा। तो ये अगले नेक्स्ट मंथ से fifteen eight two zero two two से ये सभी जो कोर्सेज है फाउंडेशन क्लासेस के, ये सभी शुरू हो जाएंगे। ओके, चलेगा कहाँ तक? देखिए मैथ्स का ये जो सिलेबस है ये काफ़ी कम है आपके पास, तो ये ज़्यादा आगे आपके पास नहीं जाएगा। इसका जो टाइम पीरियड है वो फिफ्टीन एट से लेकर थर्टी वन, यानी इसी साल जो है आपके पास ये ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं होता है तो आगे भी बढ़ा दिया जाएगा, लेकिन ये हो जाएगा क्योंकि फाउंडेशन है, एकदम बेसिक में एकदम अंदर घुस के आपको क्वेश्चंस और पूरी थ्योरी जो यहाँ पे करवाई जाएगी। सेम English मैथ्स हो गया आपके पास एनसीईआरटी का वो भी, और जो English हो गई उसके लिए यही पोर्शन जो है हमारे पास कवर होगा। ओके, इसका जो फीस स्ट्रक्चर है आपके पास वो ट्रिपल नाइन है, लेकिन जो स्टार्टिंग में स्टूडेंट्स ज्वाइन करेंगे उनको टेन टू ट्वेंटी परसेंट का जो है डिस्काउंट आपके पास यहाँ पे मिल जाएगा। क्लियर? बाकी आप बाद में भी कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग में आपको सभी चीज़ें इसमें मिलेगी। इसमें आपके पास थ्योरी प्लस में थ्योरी प्लस बाकी जो भी चीज़ें हमारे पास जैसे एमसीक्यू वगैरह वो टीचर्स आपको करवा देंगे प्रैक्टिस, बाकी आपको साथ साथ में टीचर्स को फॉलो करना है। ओके, तो ये आपके पास रहे, ये नीचे क्यों चला गया, ठीक है। फोर टू सिक्स मंथ के कोर्सेज होंगे स्पेशली, लेकिन टाइम के ऊपर डिपेंड करेगा। जैसे फर्स्टली आपके पास है यहाँ पे मैथमेटिक्स का, तो ये आपके पास जैसे हमने आपको डेट बता दी, नेक्स्ट मंथ से फिफ्टीन से आपके पास से चल पड़ेगा और ये आपके पास thirty first of December two zero two two का आपके पास चलेगा। ओके, एंड नाइन मंथ की आपके पास वैलिडिटी होगी, यानी नेक्स्ट नाइन मंथ तक जो आप इसको देख सकते हैं। और इसका जो फीस स्ट्रक्चर आपके पास रहेगा, नीचे लिंक भी दिए हुए हैं, वो आपके पास ये रहेगा, ठीक है। सेम यही फीस, सेम जो चीज़ें हैं आपके पास इसी में भी आपके पास रहेगी, सेम एज फर्स्ट, जो भी फर्स्ट कोर्स है फीस स्ट्रक्चर हर एक चीज़ जो है आपके पास सेम रहेगी। वहीं पे मैथमेटिक्स, अब ये प्लस वन प्लस टू का आपके पास आ जाता है, यानी काफ़ी लंबे और लेंथी पोर्शन है, तो इसीलिए इनका टाइम पीरियड ज़्यादा है आपके पास। जो भी आपके पास पीसीएम का यहाँ पे सिलेबस है आपके पास, इसके जो अगर आप देखोगे तो अराउंड वन ईयर, ठीक है, अराउंड वन ईयर इसका टाइम पीरियड है आपके पास। एंड ये आपके पास तकरीबन छः से सात महीने तक चलेगा कोर्स। तो ये आपके पास शुरू तो नेक्स्ट मंथ ही होगा आपके पास टू टू से, लेकिन चलेगा आपके पास ये अराउंड फिफ्टींथ ऑफ zero three two zero two three तक। ओके, यानी नेक्स्ट ईयर तक आपके पास प्रोसीड करेगा, अराउंड फोर प्लस थ्री सेवन, यानी सेवन टू एट मंथ तक चलेगा। वन ईयर की वैलिडिटी होगी। ये सभी के सभी कोर्सेज आपके पास सेम है। इनका जो फीस स्ट्रक्चर है वो है आपके पास वन ट्रिपल नाइन, क्योंकि इसमें हर एक चीज़ है और लेंथ भी आप देख सकते हैं कोर्स की काफ़ी लंबी है, तो उसके अकॉर्डिंग आपके पास फीस स्ट्रक्चर होगा। तो अराउंड दो सौ रुपये या तीन सौ रुपये आप देख सकते हो पर मंथ जो है आपका, जैसे ट्यूशन आप पढ़ रहे हो, ठीक है, लेकिन ट्यूशन में इतना डीप नहीं जाते, इसमें आपको काफ़ी हर एक चीज़ करवाई जाएगी। स्टार्टिंग में जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करेगा उनको अगेन टेन परसेंट टू ट्वेंटी परसेंट का जो है डिस्काउंट यहाँ पे प्रोवाइड होगा। Himachal GK and Indian GK की बात करें तो ये काफ़ी लंबे पोर्शन है, इनका फीस स्ट्रक्चर भी सेम एज इट इज़ आपके पास है, लेकिन इसका टाइम पीरियड आपके पास ज़्यादा है। ये वन एंड हाफ ईयर, ठीक है, वन एंड हाफ ईयर जो है इसका टाइम, यानी एटीन मंथ, अट्ठारह महीने तक ये कोर्स आपके पास रहेगा। चलेगा आपके पास अराउंड सेवन टू एट मंथ, क्योंकि इसको अगर डिटेल में करना है तो, लेकिन टाइम पीरियड अभी हमने इसका सेट यहीं तक किया है आपके पास ट्वेंटी थ्री तक। कोशिश करनी है कि यहाँ तक ख़त्म हो जाए, नहीं होता है क्योंकि स्टूडेंट्स को इसको करने में टाइम लगता है, इसकी वैलिडिटी ज़्यादा है। इसका कोई इशू नहीं है, वैलिडिटी आपके पास बढ़ाई भी जा सकती है। जैसे कोई स्टूडेंट मान लो कवर नहीं कर पाया तो उनके लिए वैलिडिटी यहाँ पे इंक्रीज़ भी आपके पास हो सकती है। ओके, काफ़ी कम फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे रखा गया है। जो भी स्टूडेंट्स इससे रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लेना चाहता है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, डायरेक्टली आप VR Academy की ऑफिशियल एप्लीकेशन से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से लिंक से आप जो भी डिटेल होगी वहाँ उनको प्रोवाइड करवा सकते हैं। बाकी कोर्स से रिगार्डिंग कोई भी क्वेरीज होगी तो व्हाट्सएप नंबर eight eight nine four five two one five five four के ऊपर कांटेक्ट आप कर सकते हो। यहाँ से जो भी फाउंडेशन क्लासेस है और ये व्हाट्सएप नंबर है तो सिर्फ आपको व्हाट्सएप ही इसमें यानी मैसेज ही करना है। तो अगर आप कॉल करोगे तो क्योंकि हैवी वर्कलोड की वजह से कॉलिंग फैसिलिटी समटाइम डिसेबल है, क्योंकि हमारा मोटो भी यही है कि आपको नॉलेज प्रोवाइड करवानी है। फैसिलिटी की बात करेंगे तो आपको बिल्कुल भी फैसिलिटी यहाँ पे नहीं मिलेगी। जैसे होता है ना आपके पास, आप प्राइवेट स्कूल्स में तो वो फैसिलिटी देते हैं आपको, नॉलेज कम होती है वो फैसिलिटी ज़्यादा देते हैं। यहाँ पे ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, आपको नॉलेज जो है भरपूर मिलेगी, आपको टॉपिक से रिगार्डिंग, सब्जेक्ट से रिगार्डिंग नॉलेज सारी मिलेगी। हाँ, फैसिलिटी की बात करेंगे तो फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी कि आपकी फ़ोन उठाया जाएगा, अच्छा आपकी ये हो रहा है। अगर कोई क्वेरीज है क्लास में पूछिए, बाद में टीचर्स के साथ पूछिए, लेकिन कुछ जैसे हो जाता है कि सर मुझे मिल नहीं रहा है, अरे भाई सभी चीज़ें एप्लीकेशन के अंदर प्रेजेंट है, वो स्टार्टिंग में हम आपको हर एक चीज़ बताएंगे, उसको वीडियो को ध्यान से देखिएगा, उसमें हर एक चीज़ आपको प्रोवाइड होगी। ओके, ये व्हाट्सएप नंबर है, वैसे आपको कोई इशू तो आएगा नहीं, eight eight nine four five two one five five four. तो इसके थ्रू आप फाउंडेशन क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए कोई अदर इन्फॉर्मेशन चाहिए, बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, नेक्स्ट मंथ से शुरू हो जाएगा। जो भी स्टूडेंट इच्छुक हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। अगर जैसे आप का बच्चा है, कोई मान लो प्लस वन में प्लस टू में किसी को बेसिक मैथमेटिक्स जानना है, तो वो सभी यहाँ से जो है अपने टॉपिक्स को कवर कर सकता है। जल्दी ही इसमें एट सब्जेक्ट हम जो आपके पास बायोलॉजी है प्लस जोलॉजी जो है उसको भी इंक्लूड कर देंगे, तो हो सकता है ये भी आपके पास फिफ्टींथ ऑफ एट से ही शुरू हो जाए, तो ये आपके पास पीसीएम के साथ ही टारगेट आपके पास हो जाएगा। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी एंड इसी तरह से हम आपके लिए different different courses, different different video जो यहाँ पे प्रोवाइड करवाते रहते हैं ताकि आपकी नॉलेज एनहांस हो। ओके, हमारा टारगेट है कि जो कमियाँ आपके अंदर रह चुकी है उसको दूर करना, क्योंकि विदाउट नॉलेज आप किसी भी टेस्ट को क्लियर नहीं कर सकते। आपके या किसी भी स्टूडेंट के टेस्ट क्यों क्लियर नहीं होते हैं? क्योंकि वो फोकस करते हैं सिर्फ सब्जेक्ट के ऊपर जो पेपर में आ रहा है। बेसिक नॉलेज जीरो होती है, दैट्स वाई कि वो बेसिक नॉलेज ना होने की वजह से ही अपने टेस्ट को क्लियर नहीं कर पाते, क्योंकि उनकी फाउंडेशन इतनी बनाई ही नहीं गई है कि वो उस बोझ को उठा सके। क्योंकि अगर आपके जो घर की मंजिल है उसका जो फाउंडेशन है वो फाइव बिल्डिंग तक ही बनाया गया है, यानी पांच मंजिल उस तक बनेगी, तो आप उसमें छठी मंजिल नहीं बना सकते। वो सेफ रहेगा फोर मंजिल तक, पांचवी मंजिल बनाएंगे फिर भी वो गिर सकता है। तो दैट्स वाई कि आपको अपनी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करनी है। तो ये फाउंडेशन कोर्स है जो आप प्लस टू तक पढ़ते हो, उसका सारा का सारा निचोड़, चाहे Indian GK हो गया, English हो गया, केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स आपके पास हो गया, मैथमेटिक्स, हर एक चीज़ आपको डिटेल में जो है यहाँ पे मिलेगी। ओके, जो भी आपकी क्वेरीज होगी व्हाट्सएप नंबर आपके साथ शेयर किया हुआ है, वहाँ से आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ओके, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।